नमस्कार, साक्षी न्यूज़ नेटवर्क और आप सभी का स्वागत है। त्योहार आने वाले हैं, इसलिए लोगों के पास शॉपिंग लिस्ट भी बहुत बड़ी बड़ी है। यह बात सभी कंपनियाँ भी जानती हैं, इसलिए ग्राहकों को शॉपिंग का बेहतरीन अनुभव दिलाने के लिए सभी लोग तैयारियाँ कर रहे हैं। Amazon, Flipkart जैसी ई-कॉमर्स कंपनियों ने अपनी मेगा सेल का ऐलान कर भी दिया है, तो वाहन कंपनियाँ भी नए-नए मॉडल आकर्षक दाम पर लेकर हाजिर हैं। रियल एस्टेट क्षेत्र भी मकान खरीदने वालों को तमाम तरह की रियायतें देने की तैयारी कर रहा है, तो घरेलू उपभोग का सामान बनाने वाली कंपनियाँ भी तमाम ऑफर लेकर आ रही हैं, जिससे आपको टीवी, फ्रिज या अन्य सामान खरीदते समय कोई हिचक नहीं हो। शॉपिंग के खर्च से आपको टेंशन फ्री कराने के लिए बैंकों ने भी तैयारी कर ली है, ताकि आप क्रेडिट कार्ड से जो कुछ खर्च करें उसकी ईएमआई आसानी से बनवा लें। इस त्योहारी सीजन में कौन आपके लिए क्या खास लेकर आ रहा है, यदि इसकी बात करें तो सबसे पहले चर्चा करते हैं ई-कॉमर्स क्षेत्र की बड़ी कंपनियों Amazon और Flipkart की। हम आपको बता दें कि इन दोनों कंपनियों की त्योहारों के मौसम में लगने वाली सेल 23 सितंबर से शुरू होगी। Amazon India पर द अमेजन ग्रेट इंडियन फेस्टिवल 28 से 29 दिन तक चलेगा। वहीं Flipkart ने द बिग बिलियन डेज 2022 सितंबर महीने के अंत तक चलाने की घोषणा की है। Amazon 23 सितंबर को शुरू होने वाली अपनी सेल से 24 घंटे पहले ही अपने प्राइम सदस्यों के लिए खुली पेशकश शुरू कर देगी। Amazon की ओर से त्योहारी सीजन के दौरान विभिन्न श्रेणियों में 2000 से अधिक नई पेशकश करने की उम्मीद है। भारतीय स्टेट बैंक इस सेल के पहले चरण में साझेदार है और इसके डेबिट और क्रेडिट कार्ड पर 10% की छूट मिलेगी। Amazon पर सेल दीपावली से 3 से 4 दिन पहले तक जारी रहेगी। Amazon पर 150 से अधिक प्रचारक होंगे जो 600 से अधिक लाइव प्रसारण करके ग्राहकों को खरीद में मदद करेंगे। यदि आप Amazon से कुछ खरीदना नहीं चाहते बल्कि इस प्लेटफॉर्म पर कुछ बेचना चाहते हैं तो आपको बता दें कि Amazon India ने आगामी त्योहारी सीजन के ठीक पहले अपने मंच से जुड़ने वाले नए विक्रेताओं के लिए बिक्री शुल्क में 50% तक की कटौती कर दी है। Amazon India के बयान के अनुसार 28 अगस्त से 26 अक्टूबर के बीच Amazon के मंच पर पंजीकरण कराने वाले नए विक्रेताओं के लिए बिक्री शुल्क में 50% तक की कटौती की गई है। हालाँकि इस छूट का लाभ वही विक्रेता उठा सकते हैं जो पंजीकरण के 90 दिनों के भीतर अपना कारोबार शुरू कर देंगे। कंपनी ने इस सुविधा के दायरे में सभी खंडों के विक्रेताओं को शामिल किया है। उल्लेखनीय है कि ऑनलाइन विक्रेता मंच के तौर पर काम करने वाले Amazon डॉट इन पर अपने उत्पादों की बिक्री करने के लिए सभी विक्रेताओं के लिए शुल्क देना जरूरी है। इसकी गणना कुल बिक्री मूल्य के प्रतिशत के आधार पर की जाती है। दूसरी ओर Flipkart अमिताभ बच्चन, आलिया भट्ट, महेंद्र सिंह धोनी जैसे अनेक हस्तियों के माध्यम से बिग बिलियन डेज कार्यक्रम का प्रचार करेगी। कंपनी का दावा है कि उसके पास चार दशमलव दो लाख विक्रेता साझेदार हैं। Flipkart का कहना है कि द बिग बिलियन डेज अपने परिचालनों के जरिए सतत तरीके से अर्थव्यवस्था को बढ़ावा देने और देश भर में रोजगार सृजन और आजीविका अवसर देने का प्रयास है। इसके अलावा अन्य ई कॉमर्स कंपनियां जैसे मिंत्रा, zivami, मीशो, nyka, एजियो आदि भी तमाम छूट और आकर्षक ऑफर लेकर आ रही हैं। यदि आप टीवी, फ्रिज, वाशिंग मशीन आदि लेना चाह रहे हैं तो भी खूब ऑफर आने वाले हैं। टिकाऊ उपभोक्ता उत्पाद और उपकरण विनिर्माताओं को उम्मीद है कि इस त्योहारी सीजन में उनकी बिक्री 35% तक बढ़ सकती है। कुछ कंपनियों को ऐसी उम्मीद है कि देश के दूरदराज के क्षेत्रों में उनके प्रवेश स्तर के व्यापक उत्पादों की बिक्री अच्छी रहेगी। Panasonic, LG, Sony, Samsung, Haier, Godrej appliances, Voltas, Thomson और बीएसएच होम अप्लायंसेज को भी लगता है कि इस साल त्योहारों के दौरान बिक्री पिछले वर्ष के मुकाबले बेहतर रहेगी और हो सकता है कि यह कोविड पूर्व के बिक्री आंकड़े को भी पार कर जाए। दरअसल ओणम से शुरू होने वाले त्यौहार दीपावली तक चलते हैं और उद्योग में विभिन्न श्रेणियों में कुल वार्षिक बिक्री में एक तिहाई बिक्री इसी दौरान होती है। कुल बिक्री पचहत्तर हजार करोड़ रुपए के लगभग रहने का अनुमान है। उपभोक्ताओं को आकर्षित करने के लिए विनिर्माता विस्तारित वारंटी, आसान ईएमआई और प्रचार गतिविधियों में निवेश जैसी योजनाओं पर काम कर रहे हैं। हालांकि प्रवेश स्तर के व्यापक उत्पादों की बिक्री को लेकर उन्हें चिंता है, क्योंकि छोटे शहरों के उपभोक्ता अभी भी विवेकाधीन खरीद कर रहे हैं। यदि आप नई कार खरीदने का मन बना रहे हैं तो मन को पक्का कर लीजिए, क्योंकि कार कंपनियां भी तमाम ऑफर्स लेकर आ रही हैं, जिसकी शुरुआत नवरात्रि पर्व शुरू होते ही हो जाएगी। इसी के साथ घरेलू यात्री वाहनों की बिक्री इस साल लगभग 40 लाख इकाई के रिकॉर्ड स्तर पर पहुंचने की संभावना है। दरअसल एक साल पहले की तुलना में सेमीकंडक्टर की कमी के मुद्दे में सुधार हुआ है, लेकिन फिर भी वाहन उद्योग के पास लगभग साढ़े सात लाख इकाई वाहनों का ऑर्डर लंबित है, जिसमें से अकेले मारुति के पास लगभग चार दशमलव अट्ठारह लाख इकाई यात्री वाहन का ऑर्डर है। लेकिन मांग और आपूर्ति के बीच असंतुलन के बावजूद सभी कार कंपनियां आकर्षक स्कीमों के साथ त्योहारी सीजन में वाहनों के नए-नए मॉडल लेकर आ रही हैं। हालांकि मार्केट में मांग इतनी जबरदस्त है कि उसे दीपावली तक कई कंपनियां पूरा कर पाने में असमर्थ दिख रही हैं। दूसरी ओर जिस हिसाब से लोग शॉपिंग कर रहे हैं उससे बैंक भी बहुत खुश हैं। विशेषज्ञों और बाजार से जुड़े लोगों ने अनुमान जताया है कि क्रेडिट कार्ड और यूपीआई भुगतान का बढ़ता इस्तेमाल खपत बढ़ने का संकेत है। विशेषज्ञों का यह भी कहना है कि आंकड़े कोविड महामारी का प्रकोप घटने के बीच आर्थिक गतिविधियों में सुधार की ओर इशारा भी करते हैं। हम आपको बता दें कि भारतीय रिजर्व बैंक के मासिक आंकड़ों के अनुसार यूपीआई लेन देन अगस्त में बढ़कर दस दशमलव तिहत्तर लाख करोड़ रुपए हो गया। इसी तरह पीओएस यानी पॉइंट ऑफ सेल टर्मिनल के जरिए क्रेडिट कार्ड खर्च अगस्त में बढ़कर बत्तीस हजार तीन सौ तिरासी करोड़ रुपए हो गया। इसी के साथ ई कॉमर्स मंच पर क्रेडिट कार्ड खर्च अगस्त में बढ़कर पचपन हजार दो सौ चौंसठ करोड़ रुपए हो गया। देखा जाए तो क्रेडिट कार्ड का उपयोग बढ़ने के साथ ही खर्च में भी वृद्धि हुई है। पिछले कुछ महीनों में मासिक क्रेडिट कार्ड खर्च लगातार एक लाख करोड़ रुपए से अधिक रहा है। इससे खपत में मजबूती का संकेत मिलता है, इसलिए आगामी त्योहारी सत्र से बैंकों को काफ़ी उम्मीदें हैं। जहां तक देश में रोजगार के मुद्दे की बात है तो इस त्योहारी सीजन में वह भी बेहतर नजर आ रहा है। मैन पावर ग्रुप के रोजगार परिदृश्य सर्वे के अनुसार अक्टूबर दिसंबर 2022 के लिए श्रम बाजार की धारणा मजबूत दिखाई दे रही है। हम आपको बता दें कि इस सर्वे में 41 देशों और क्षेत्रों के सार्वजनिक और निजी क्षेत्र के 40,600 नियोक्ताओं की राय ली गई। सर्वे के अनुसार भारत में चौंसठ प्रतिशत कंपनियां अपने कर्मचारियों की संख्या बढ़ाएंगी, वहीं 10 प्रतिशत ने कर्मचारियों की संख्या कम करने की बात कही है। 24 प्रतिशत का कहना था कि उनकी कर्मचारियों की संख्या में किसी तरह का बदलाव करने की योजना नहीं है। इस तरह मौसमी रूप से समायोजित शुद्ध रोजगार परिदृश्य चौवन प्रतिशत बैठता है। बहरहाल जहां तक महंगाई बढ़ने की बात है तो वित्त मंत्रालय ने कहा है कि मुद्रास्फीति में वृद्धि का कारण प्रतिकूल तुलनात्मक आधार के अलावा खाद्य वस्तुओं और ईंधन के दाम में आई तेजी है। इसके साथ ही सरकार ने भरोसा जताया है कि महंगाई को काबू में लाने के लिए उठाए गए कदमों का आने वाले महीनों में असर दिखेगा। सरकार ने आटा, चावल, मैदा आदि के निर्यात पर जो पाबंदी लगाई है उससे इन जिन्सों के दाम में नरमी आने की संभावना है। इसके अलावा अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कच्चे तेल के दामों में आई कमी का लाभ भारत में भी उपभोक्ताओं को जल्द ही मिल सकता है। त्योहारों के आसपास पेट्रोलियम पदार्थों की कीमतों में कमी आने की पूरी पूरी संभावना जताई जा रही है।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके।